हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग एक penny stock के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। penny stock वो जिनके जो प्राइस होते हैं वो काफ़ी कम होते हैं as compare to the normal stock. But एक यहाँ पर सवाल आता है कि सर इसके पहले भी आपने दो penny stock के बारे में डिस्कस किया है, तो उन दोनों के रिजल्ट्स क्या हुए हैं? Because see like if I am getting the outcome like after watching any video, like आप इंटरनेट पर कोई भी वीडियोस देखते हैं एंड उसके बेसिस पर आपको रिजल्ट आ, आते हैं तो थोड़ा सा जो आपका कॉन्फिडेंस होता है वो बढ़ता है। तो यहाँ पर मैंने दो स्टॉक के बारे में डिस्कस किया है, तो आपको ये जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि प्रीवियस टू में क्या हुआ है। तो एक में उसमें टारगेट हिट हुआ है और जो दूसरा स्टॉक था उसमें अभी तक लेवल नहीं आया है, बट जो लास्ट वीक का जो कैंडल है वो काफ़ी अभी भी स्ट्रांग है एंड वहाँ से आपको एक बाइंग देखने को मिल सकती है। अब देखिए यहाँ पर एक सवाल आता है कि सर आपने जो दूसरा स्टॉक दिया उसका जो लेवल नहीं आया तो उसमें क्या करें। देखो एक सिंपल सा रूल बता रहा हूँ कि अगर आप कोई भी रूल्स को अगर फॉलो कर रहे हो, लेट से कि मान लेते हैं निफ्टी जो है 19,800 के ऊपर एक अच्छा बाइंग देखने को उसमें हमें मिल सकता है, क्योंकि 19,800 जो है एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है। तो अभी जो प्राइस है वो समवेयर अराउंड 19,500 के आसपास है। तो जब तक प्राइस नहीं आएगा ना तब तक आपको बाइंग नहीं करना है। देखो अगर आप बाइंग नहीं कर रहे हो तो पहला आपके कोई लॉसेज नहीं होंगे, दूसरा आपके जो पैसे हैं वो आपके अकाउंट में ही रहेंगे। बट you know like गलत ट्रेड करके लॉस करना वो गलत बात है, बट अगर आप एक प्रॉपर रूल्स को अगर फॉलो कर रहे हो एंड उसके बाद अगर लॉस होता है then it is fine, at least आपने कहीं तो रूल्स को फॉलो किया। तो आपको stockmarket में भी यही करना है, आपको प्रॉपर रूल्स को फॉलो करना है एंड उसके बाद जो भी आउटकम आता है उसको एक्सेप्ट करना है। देखिए अगर आपको stockmarket में लंबे समय तक टिके रहना है तो आपको एक चीज़ तो आपको फॉलो करना ही होगा और वो है रिस्क मैनेजमेंट। अब बात करते हैं हम लोग penny stock की। तो अगर आप किसी भी penny stock में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो एक बात समझिए कि अगर किसी स्टॉक का अगर प्राइस कम है तो वहाँ पर कुछ ना कुछ रीजन है, क्योंकि जो भी अच्छे स्टॉक है उसके जो प्राइस है वो ऑलरेडी अप है और जिसके कम है there must be some reason that we don't know. तो यहाँ पर जो मैं स्टॉक डिस्कस करने जा रहा हूँ उसका नाम है एचसीसी का और ये रहा इसका चार्ट। अब एक यहाँ पर सवाल और आ सकता है कि सर कितना परसेंट हमें इन्वेस्ट करना चाहिए। तो मान लीजिए आपका जो कैपिटल है वो है वन लाख, तो इसमें कितना इन्वेस्ट करना है, मैक्स टू मैक्स वन परसेंट, उससे ज़्यादा रिस्क नहीं लेते। तो इस तरह से आपको इन्वेस्टमेंट करना है। अगर कोई आप फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप वहाँ पर टू टू फोर परसेंट का रिस्क ले सकते हो। अब आइए इस स्टॉक के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है वीकली का, और स्टॉक ने एक काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट दिया है लास्ट वीक में। यहाँ पर मैं पहले पैटर्न ड्रॉ कर देता हूँ जिससे आपको ये समझ में आ जाए।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of cup and handle pattern बना रखा था एंड लास्ट वीक में हमें इसका एक ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो जो स्टॉक को सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट। बट अभी भी कहानी खत्म नहीं हुई है, अभी भी एक चीज़ इसमें मिसिंग है और वो है वॉल्यूम। तो यहाँ पर मैं वॉल्यूम को ऐड कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो नॉर्मल वीक के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। तो जैसा कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेज में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। याद रखिएगा मैं प्रोबेबिलिटी की बात कर रहा हूँ, कोई गारंटी की बात नहीं कर रहा। तो थोड़ा सा इसको वॉल्यूम को और एनालाइज करते हैं एंड इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, चार्ट को थोड़ा सा पहले मैं हाइड कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने चार्ट को हाइड कर दिया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कंपनी जो लिस्ट हुई थी अराउंड 2006 के आसपास लिस्ट हुई थी एंड जो सबसे ज़्यादा जो वॉल्यूम हमें देखने को मिला है वो देखने को मिला है लास्ट वीक में। तो वॉल्यूम जो है वो काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो सबसे पहले मैं चार्ट को अनहाइड करता हूँ। तो यहाँ पर हमें वॉल्यूम भी सपोर्ट करा है इस ब्रेकआउट की। तो अब बात करते हैं कि कौन से लेवल पर हम लोग इसे बाय कर सकते हैं, क्या हमारे स्टॉप लॉसेज होंगे और क्या हमारे टारगेट हो सकते हैं। तो हम लोग इसे बाय करने जा रहे हैं 26.5 के ऊपर। 26.45 लास्ट वीक का हाई है, तो हम लोग थोड़ा सा इसमें बफर दे रहे हैं ताकि हमारा मतलब ऑर्डर तुरंत एग्जीक्यूट ना हो। अब बात करते हैं स्टॉप लॉस की। तो स्टॉप लॉस हम लोग एक ऐसी जगह पर रखते हैं जहां से प्राइस एक रिवर्सल दिखाता है। तो आप यहां पर देख सकते हैं ये जो स्विंग लो है यही हमारा स्टॉप लॉस होगा, जो क्या रहा है नाइनटीन रुपीज़ क्लोजिंग बेसिस पर। अब बात करते हैं टारगेट की। तो हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 28.8 का, सेकेंड टारगेट है 34.3 का एंड थर्ड टारगेट है 39.5 का। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.